हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके पुलिस विभाग से संबंधित महत्वपूर्ण 30 क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपके आने वाले उत्तर प्रदेश पुलिस के एग्जाम में यहाँ से आपके 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे अच्छे से रट लीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ आप बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि पुलिस में प्रमोशन कितने साल में होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 11 से 12 साल में होता है। अगला क्वेश्चन है कि केंद्र पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यह आपका भोपाल में स्थित है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा थाना कौन सा है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नारखी थाना फिरोजाबाद है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में थाना दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा प्रत्येक माह के दूसरे और चौथे शनिवार को मनाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए पांचवा क्वेश्चन दे रहा है। पांचवा आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने पुलिस स्टेशन हैं, तो उत्तर प्रदेश में पुलिस स्टेशन की संख्या आपका 1526 है। कितना है? तो 1526 है। अगला आपका क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ज़्यादा पुलिस स्टेशन किस राज्य में स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य में है आपका। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कुल कितने थाने हैं, तो भारत में थानों की संख्या आपका 16,671 है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन है कि पुलिस विभाग में कुल कितने पद होते हैं, तो पुलिस विभाग में आपके 16 पद होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश पुलिस का नारा क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सुरक्षा आपकी, संकल्प हमारा आपका नारा है। अगला क्वेश्चन है कि कांस्टेबल के कितने स्टार मिलते हैं, तो देखिए कांस्टेबल में आपका एक भी स्टार नहीं मिलता है, यानी कि 0 स्टार होते हैं। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि पुलिस में सबसे छोटी पोस्ट कौन सी होती है, तो पुलिस का सबसे छोटा पोस्ट आपका कांस्टेबल का होता है। अगला क्वेश्चन है कि पुलिस में सबसे ऊंचा पद कौन सा होता है, यानी कि सबसे बड़ा पोस्ट कौन सा होता है, तो वो आपका डीजीपी का होता है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कितने पुलिस जिले हैं, तो देखिए जितने जिले हैं उतने आपके पुलिस जिले भी हैं। कितना है? तो आपका 75 है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि पुलिस का प्रतीक चिन्ह क्या है, तो पुलिस का प्रतीक चिन्ह आपका मछली है। अगला क्वेश्चन है कि पुलिस का रंग क्या होता है, तो देखिए पुलिस का जो आपका रंग होता है वो आपका लाल और नीला होता है। अगला क्वेश्चन है कि सबसे पुरानी पुलिस कौन सी है, तो सबसे पुरानी पुलिस आपका असम राइफल्स है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना आपका अठारह ईस्वी को किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह आपका लखनऊ शहर में स्थित है। इसके आगे देखिए, अगला आपका देखिए क्वेश्चन दे रहा है कि पुलिस के जनक कौन है? तो पुलिस के जनक आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस है और इनका समाधि कहाँ पर है? तो इनका समाधि आपका गाजीपुर में बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कहाँ हुई थी? तो उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना आपका प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला पुलिस स्टेशन कौन सा है? तो भारत का पहला पुलिस स्टेशन आपका सब्जी मंडी दिल्ली स्टेशन है। इसके आगे देखिए, अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में पहली महिला पुलिस स्टेशन कहाँ खोला गया था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कोझिकोड में खोला गया था। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है तेईस नंबर कि भारत में पहली पहली महिला पुलिस स्टेशन कब खोला गया था? तो यही आपका जो कोझिकोड में खोला गया था, यह आपका सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को खोला गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में सबसे पहले एफआईआर कहाँ दर्ज किया गया था? तो भारत में सबसे पहले आपका एफआईआर कहाँ दर्ज किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सब्जी मंडी दिल्ली में किया गया था, यानी कि सब्जी मंडी जो आपका दिल्ली का स्टेशन है यहाँ पर किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि एफआईआर कितने दिन के लिए वैध होता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नब्बे दिन के लिए वैध होता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम चल पुलिस थाना कहाँ पर कार्यरत है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चंडीगढ़ में कार्यरत है। इसके आगे देखिए, अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि किस देश देश में पुलिस नहीं है? तो आपका जो पलाऊ देश है यहाँ पर एक भी पुलिस नहीं है। अगला आपका देखिए क्वेश्चन दे रहा है कि पुलिस को अंग्रेज क्या कहते थे? तो पुलिस को अंग्रेज आपका बाम्बी और पिलर्स कहते थे। क्या कहते थे? तो बाबी और पिलर्स कहते थे। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में कितने जोन हैं? तो उत्तर प्रदेश पुलिस में आपके आठ जोन हैं। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में कितने रेंज हैं? तो रेंजों की संख्या आपका अठारह है। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि थाना शब्द का अर्थ क्या होता है? तो थाना शब्द का अर्थ आपका अड्डा होता है। तो आज हमने आपके पुलिस विभाग से संबंधित महत्वपूर्ण इकतीस क्वेश्चन लगाए, जो कि आपके आने वाले उत्तर प्रदेश पुलिस के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिल सकेगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।